साथवी जया किशोरी आज एक लोग प्रिये नाम बन चुकी है महस 23 साल की उम्र में ही उन्होंने काफी ख्याती प्राप्त कर ली है जया किशोरी जी शोशल मीडिया में भी काफी एक्टिव है जया किशोरी जी महस 7 साल की उम्र से ही भचन और भक्ती गीत गा रही है उन्हें 9 साल की उम्र में ही शिव टांडव, इस्त्रोतम, रामाकिश्टम, लिंगाश्टम, आदिस्त्रोत कंठस्त हो गए थे जया किशोरी जी अकसर नारायन सेवा संस्थान के बच्चों के साथ समय व्यतीत करती है वे अपनी कमाई का काफी अंच इस आश्रम में भी दान करती है जया किशोरी जी मूल रूप से राजस्थान की रहने वाली है ब्रामण परिवार में जन्मी जया किशोरी के घर में शुरू से ही आध्यात्म का महौल था इसी महौल ने उन्हें कृष्ण भक्ती में सरोबार होने का मौका दिया नीजी जन्दगी को लेकर जया किशोरी जी कहती है कि वे किसी भी साधारन लड़की की तरह शाधी भी करेंगी और मा भी बनेंगी तो दोस्तों इस बारे में आपका क्या कहना है जया किशोरी जी को शाधी करनी चाहिए या नहीं आपका क्या मानना है हमें कॉमेंट करके जरूर बताईए और हमारे साथ पूरे देश को भी बताएं तो चलिए अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेर और कॉमेंट करिएगा और अभी तक अगर आपने PTV हिंदुस्तान को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए बैल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि जो भी वीडियो यहां पर अप्लोड हो आपको सबसे पहले मिल सके तो फिर मुलागात करेंगे एक और शांदार वीडियो के साथ तब तक अपना खयाल रखी अपनों का खयाल रखी स्वस्त रहिए मस रहिए मैं हुस्सर भी आपके साथ और आप देख रहे हैं PTV हिंदुस्तान